गोतम बुद्ध की ऐसे कई बाते हैं जो आपकी जिन्दगी को पूरी तरह से बदल सकती हैं। उनकी बताए गई कुछ जरूरी बातों को अगर आप फोलो करें तो आपको जल्द ही उसका परिणाम देखने को मिलेगा। आप उनके द्वारा बताए गई बातों पर गोर करें। गोतम बुद्ध के अन्मोल विचार आपके जीवन की दिसा को बदल सकते हैं। इसलिए हम सभी को उनके जीवन से कुछ बाते जरूर सीखनी चाहिए। हमारे देश में कई ऐसे महापुर्स हैं जिनके जीवन और विचारों से व्यक्ति बहुत कुछ सीख सकता है। इन लोगों के विचार ऐसे होते हैं जिससे अगर कोई हारा हुआ सक्स पढ़ ले तो उसे जीवन जीने का मकसद मिल सकता है। उनी महापुर्स सो में से एक हैं गोतम बुद। बुद के सिद्धांतों का पालन करके आप लाइप को जीने के तरीके को सीख सकते हो। इसका धर्म से कोई लेना देना नहीं बलकि बुद की सिखसाएं सबके लिए एक समान हैं। उनकी बाते आपको इमानदार दयालू और मजबूत होना सिखाती हैं। तो आईए हम आपको गोतम बुद के उन विचारों के बारे में बताते हैं जो आपके जीवन की दिसा को बदल सकते हैं। प्यार करना सीखें, नफरत को नफरत से नहीं बलकि प्यार से ही दूर किया जा सकता है, यह पहली सीख है जो हमें बुद के जीवन से लेनी चाहिए। दुनिया में प्यार ही एक ऐसा एहसास और भावना है जो इतनी सक्ति साली है कि उससे उदासी गुस्सा और निरासा दूर हो सकती है चूप रहना सीखे हमेशा बड़ा बोलापन अच्छा नहीं होता कभी कभी चूप रहना भी बुद्धिमानी को निसानी होती है गोतम बुद्ध के ये विचार सिखाते हैं कि आपका काम दरसाता है कि आप कोन है यदि आप अनावास्यक ग्यान देंगे तो कोई आपका सम्मान नहीं करेगा इसलिए सांत रहने और अपने आसपास की चीजों पर गोर करने के में ही बुद्धिमानी होती है सोज समझ कर बोलें सब्ध बहुत ताकतवर होते हैं सच्चे सब्ध दुन्या को बदल सकते हैं वही कड़बे सब्ध दुन्या को बिनाज करने के लिए काफी होते हैं सब्धों का हमारे जीवन में बहुत परवाब पड़ता है इसलिए हमें दूसरों से कुछ भी कहते समय बहुत साब्धान रहना चाहिए अगर आप दोवाल बिना सोचे समझे किसी को दुख देने वाली बात कहेते हैं तो यह उस ब्यक्ति पर बुरा परवाब डाल सकती है लेकिन अगर आप अच्छे सब्ध कहें तो उसे सुनकर सामने वाले में सुधार की बुन्जाइस बढ़ जाती है अपने जीवन में लक्षे तै करें आपको अपनी महत्व कांसाए खुद तै करनी होती है बुद्ध के इन विचारों को आपको सीख मिलती है कि आपको लाइप में अपना लक्षे तै करना चाहिए ये आपके लिए कोई नहीं बलकि आप स्वैम ही कर सकते हैं और कभी किसी पर निर्बन ना रहें दूसरों पर निर्बन रहना कंजोर ब्यक्ति की निसानी है ब्यक्ति को कभी भी इस बात से नहीं डरना चाहिए कि उसके बिना हमारा क्या होगा जीवन में कभी किसी पर निर्वन ना रहें आपको जीवन में डर को त्यागना चाहिए अगर आप इसे पकड़ कर बैठे रहेंगे तो जीवन में सब कुछ पीछे छोड़ देंगे इसलिए डर को दूर करें क्योंकि डर के आगे जीत है दोस्तों आपको इन 5 गोतमबुद की ध्यान देने वाली बातों में से आपको सबसे अच्छी बात कौन सी लगी और आप अपनी जीवन में कौन सी बात अपनांगे तो दोस्तों हमें कमेंट बोक्स में बताएं नम्मो बुद्धाय